नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर SANDEEP दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज मैं आपको एक फार्मूला बताने वाला हूँ जो इंसान के हाथ पैर, हाथों पैरों में जख्म हो जाते हैं और हड्डियाँ गलनी शुरू हो जाती हैं, तो उस चीज़ के लिए बहुत ही स्पेशल, बहुत ही लाजवाब फार्मूला मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों अक्सर ऐसा होता है कि इंसान को चोट लग जाती है और काफ़ी इलाज करने के बावजूद भी वो चोट ठीक नहीं होती। अब वो चोट आपकी ठीक नहीं हो रही, उसके बाद जो अगला टॉपिक स्टार्ट होता है वो ये होता है कि हड्डी भी गलनी स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों हड्डी को गलने से रोकने के लिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छा फार्मूला बताने वाला हूँ। हालांकि मैंने अपने किसी पेशेंट को वो फार्मूला यूज़ नहीं करवाया, मगर मैंने काफ़ी बुज़ुर्गों से, वैद्य हकीमों से इस फार्मूले के बारे में सुना है, अपने बुज़ुर्गों से भी इस फार्मूले के बारे में मैंने सुना है। तो अब दोस्तों क्या करना है, अगर ऐसा कोई पेशेंट आपके पास आता है तो आपको क्या करना है, इंसान की हड्डी, इंसान की हड्डी आम तौर पे शमशान घाट में जब किसी का अंतिम संस्कार कर देते हैं और हड्डियाँ वगैरह चुग लेते हैं तो छोटे-छोटे टुकड़े वहाँ पे फिर भी रह जाते हैं, शमशान घाट में पड़े होते हैं। तो उन टुकड़ों को आपको इकट्ठा कर लेना, उनका पाउडर बना लेना और उस पाउडर को जहाँ पे हड्डी गल रही है वहाँ पे लगा देना है। उसके बाद दोस्तों हड्डी गलनी बंद हो जाएगी। अब रह गया हमारा दूसरा नॉर्मल जख्म, उसे सही करने के लिए मैं आपको अब मेडिसिन बताता हूँ। आपको ले लेना है नीम की लकड़ी। नीम की लकड़ी दोस्तों सूखी हुई नहीं लेनी, ताज़ी हरी लकड़ी लेनी है और उस हरी लकड़ी को आपको गैस के ऊपर जला लेना है। गैस के ऊपर जला लिया, उसका जो कोयला बनेगा उसे अच्छी तरह खरल करके बारीक बिल्कुल पाउडर बना के सरसों के तेल में मिक्स करके मलहम बना के वो मलहम आप जख्म पे लगाएं, कुछ ही दिनों में जख्म सही हो जाएगा। और इसके साथ ही दोस्तों आप, अ, जो नीम के पत्ते होते हैं उनका पाउडर बना के इस्तेमाल करें, या वैसे ही नीम के पत्तों को कूट के उनका रस निकाल के वो पिएं, तो इससे जख्म बहुत जल्दी सही हो जाएगा। अगर आप ये नहीं ले सकते, यानी कि जैसे नीम का पत्ता कड़वा होता है तो अगर छोटा बच्चा है तो वो तो उसे नहीं लेगा, चाहे आप कितना भी कोशिश कर लें, छोटे बच्चे नहीं लेंगे। तो उनके लिए आपको क्या करना, मॉक्सीकाइंड सीवी टैबलेट आती है, मॉक्सीकाइंड सीवी। तो वो मॉक्सीकाइंड सीवी आप डॉक्टर की एडवाइस पे बच्चे की कंडीशन के हिसाब से हल्की डोज उसकी आप उसे दे सकते हैं। अगर कोई यंग है तो फिर वो 625 mg tablet ले सकता है। और अगर कोई बच्चा है तो उसे उसी हिसाब से डोज कम करके डॉक्टर की सलाह के हिसाब से वो डोज दें। और जो नीम की लकड़ी की राख है, उसकी बनी हुई मलहम है, उसकी आप वैसे ही लगाएँ, ऊपर पट्टी नहीं बांधनी, जख्म के ऊपर लगा लें, पट्टी मत बांधें, वैसे खुला ही रहने दें तो इससे आपकी ये समस्या ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, धन्यवाद।